Relapsed का क्या अर्थ होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Relapsed का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जो रिलैप्स हो चुका हो या जिसे रिलैप्स कर दिया गया हो उसे हम Relapsed कह सकते हैं। इसके अलावा Relapsed जो है वो रिलैप्स का पास्ट टेंस और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि रिलैप्स की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Relapsed. और रिलैप्स का अर्थ होता है पूर्व दशा में आ जाना, ठीक होकर बीमार हो जाना, फिर कष्ट में पड़ना, पुनः पतन होना या पहली अशुद्धि में दोबारा पड़ना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह अपनी पुरानी आदतों में लौट आया तो आप कहेंगे he relapsed into his old bad habits. He relapsed into his own bad habits. या अगर आप ये कहना चाहें कि कैदी अपनी चुप्पी में लौट आया था तो आप कहेंगे the prisoner had relapsed into his taciturnity. The prisoner had relapsed into his taciturnity.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।